हलो फ्रेंड्स, वेलकूं टू स्काइश्टेडी चैनल फ्रेंड्स आज जो है मैं लेंग्वेज टीचर जो एल्टी का एक्जाम होना है 2019 जो के लिए एक्जाम पैटर्न और स्लेवस जो है लेके आई हूं तो वीडियो एंड तक देखें मैंने जितने भी प्रिवियस एक्जाम हो हुए है उनको सभी को जज करके जो है ये स्लेवस जो है बताऊंगी आज आपको कि क्यासे कैसे जो है पूछा जाता है स्लेवस कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो पूछे जाते हैं तो फ्रेंड्स वीडियो एंड तक देखें कुछ भी मिस्टा करें और अगर आप मेरे चैनल पे न्यूँ है तो प्लीज सब्सक्राइब करें चैनल को मेरे चैनल पे आप HPGK, Current Affair, Pedagogy, Previous Old Question Paper, Education Policies and Committees यह सारा कुछ जो है अविलेबल हैं इवन Current Affairs की वीडियोस भी मैं डेली डालती हूँ तो आप वहाँ से देख सकते हैं कोई भी एक्जाम हो है HPGK आपको पता है Main Topic HPGK और Current Affairs तो हमेशा ही ऐसे Topics है और Pedagogy हुआ, Education Commission हुआ, जब भी आप किसी Teaching Teacher वरने के लिए जो है पेपर देते हैं तो यह जो है चाहिए Pedagogy हुआ, Education Policies हुई, यह सबसे ज़्यादा पुछी जाती हैं तो वो भी मैंने वीडियोस डाल रखी हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, तो सबसे पहले देखते हैं कि exam pattern कैसे पुछे जाता है यह तो सबसे पहले जो हमारा language teacher जो main subject है, जो पुछा जाता है, सबसे ज़्यादा question जो पुछे जाते हैं, वो पुछे जाते हैं Hindi Literature हुआ, चाहिए जो journal Hindi है वो हुआ Hindi Literature means Hindi साहित्या, इसके बारे मैं आगे बताते हूँ कैसे कैसे पुछे जाते हैं, सेकिंड जो topic question जो पुछे गए हैं language teacher में वो है social science से लेटर, मतलगी समाज, समाजिक अध्यरन से लेटर, समाजिक जो science है उस से लेटर पुछे गए हैं और इस भी mainly जो है आपके कौन-कौन से जो main subjects है, main topics वो मैं आगे बताऊँगी, next है size, size में आपके पूछे गए हैं, जो everyday size, जो हम daily use करते हैं, size क्योंकि आपको बता है size तो हमारी daily use होती है, जैसे हम कौन से, जैसे आपकी हर्टवीटर के लिए, आप कौन से इंस्रूमेंट यूज़ करेंगे हर्टवीटर, मापने के लिए, मेयर करने के लिए, तो ऐसे ऐसे question पूछे जाते हैं, या फिर ये diseases किसकी बज़े से होती है, virus हो गया, bacteria हो गया, protozoos हो गया, तो वैसे-वैसे question पूछे गया है, मतलब basic question जो है, पूछे गये हैं, next है pedagogy and CDP, main topic इसमें भी पूछे गये है, pedagogy और child development psychology जो है, इस पे पूछे गये है question, history on education पे पूछे गये है, national committees on education, national committees in Hindi, हिंदी में general हिंदी के पूछे गये है question, जैसे आपको 10th level के जो हिंदी है, वो पूछे गये है, कौन कौन से topics है, वो मैं आगे बताऊंगी, आगे है हमारा English, English में आपका जो जो है, सिर्फ एक ही type के question पूछे गे है, जैसे आपको जो verse meaning आपने बताने है, जैसे आपको हिंदी में जो है कोई word लिखा होगा, आपने उसका जो है, ये बताना है कि इसमें हिंदी में क्या इसका मतलव है, जैसे मालो amendment दे रखा है, तो आपने बताना है कि amendment को हिंदी में क्या मोलते हैं, तो English के भी पूछे गे हैं, next है HPG के, HPG के क्योंकि HP का exam है, तो obvious है कि HPG के तो आनी ही आनी है, next है current affairs, daily current affairs जो है, वो आपने करने है, current affairs के भी काफी question पूछे गे हैं, और reasoning, reasoning के भी question पूछे गे हैं, तो ये जो है, in subject पे जो है, ये सारे के सारे subject जो है, है, वो बनता है, इनी topics में से, मतलब इनी subjects में से, और कुछ extra नहीं पूछा गया है, इसमें सारा हमारा हिंदी साहिक्ते भी हो गया, हमारा समाजी को विज्ञान भी हो गया, विज्ञान हो गया, फिर pedagogy होगी, और मनो विज्ञान हुआ जैसे, और हिंदी होगी, English होगी, ह अगर आपने सारे के सारे subject एक वर किये हैं, तो आप इसली ये paper clear कर लेंगे, आप question कितने पूछे जाते हैं, 170 question पूछे जाते हैं, और हर question के half marks होगे, और कोई भी negative marking नहीं है, मतलब total कितने marks का paper है, 85 marks का total ये paper है, तो friends, इसके बाद, जो exam pattern है, इसके बाद में एक paper भी डाल जो हमारा इसका language teacher का paper है, previous paper है, वो solve करके बताऊंगी आपको, तो आप उसको देख के भी judge कर सकते हैं, कि कितने question किस subject के पूछे गए हैं, तो आप उसको ध्यान में रख के त्यारी कर सकते हैं, अब next देखते हैं कि कैसे कैसे पूछे जाएंगी, तो सबसे पहला है हमारा Hindi literature मतलब हिंदी साहित्य, तो ये आपने जो है, जो graduation level तक की book है, वो आपने जुरूर पढ़के जानी है, वहीं से हिंदी साहित्य के question पूछे गए हैं, शोशल साइंस में क्या पूछा गया है, एक तो आपके history के question पूछे गए हैं, कि जैसे आपको संस्थापक पूछ लिए, जैसे कोई विराजवांश है, उसके संस्थापक पूछ लिए, या फिर इस तरह मतलब history के question पूछे जाएंगे, जियोग्राफी हो गया, आपका Indian economy से लेटर होगे, जैसे articles होगे, या फिर प्रेजिडेंट को कौन appointment करता है, गवर्नर को कौन appointment देता है, जो हमारे है, उनके पास कौन कौन सी जो powers है, वो है, इस तरह के question पूछेगे है, साइनस में, जो है, everyday science लेटर question पूछेगे है, जैसे acid हो गया, जो previous paper है, उसमें, जो है, acid, आपका जो है, formulas पूछेगे है, जाए, base हो गया, कोई disease होगी, उसके बारे पूछेगे है, instrument के बारे पूछे है, तो इस तरह के जो everyday science, जो general science है, उसके question पूछे जाते हैं, next है, pedagogy और CDP, इसमें में जो theories है, जाए, वो theories of intelligence है, जाए, प्याजे theory है, कोहल वर्क्स है, बाइगोस्की है, यह teaching methods है, कुछ भी में से जो है, पूछा जा सकता है, as a teacher, जो है, आप कैसे students को motivate करेंगे, इस त पूछे हैं है, mainly hunter commission, boot dispatch हुआ, national commission on education, national commission on education हुआ, sorry, यह है, national policy on education, NPE, जो कि 2019 में आपको पता ही है, national policy of education जो है, लागू हो चुकी है, NPE है, यह, मैंने national education commission लिख दिया है, तो national policy on education, NPE 2019 जो है, लागू हो, चुकी है, इसके क्या-क्या क्रेक्टर स्रिक feature है, क्योंकि यह, एक तो current affair में भी आपता है, कि काबल लागू ही है, और second यह आपता है, क्या-क्या इसके main feature है, तो मैंने videos डाल रखी हैं, वहां से आप जरूर देखें, यह पूरा section, जो national commission on education है, इस पे मैंने playlist में एक अलगसे section डाल रखा है, उसमें जो है, यह सारी का-सारी commission मैंने डाल रखी है, और जो भी important important question पुछी जाते हैं, वो भी, एक वर जुरूर जो है, पिपर से पैले, एक वर read out करके जाए, आटी पे, right to education पे question पुछे गे हैं, तो यह इसमें में पू question डाल दिये हैं, तो आप देख सकते हैं, next है हिंदी, हिंदी में जो है, पहले हिंदी साहित्य के उपर question पूछ लिये जाएंगे, कि इसके रचनकार कौन है, इस बुक के, जो है, किसके author कौन है, ऐसे question पूछे जाएंगे, बट जो general हिंदी है, जो up to 10th level तक आती है, उसमें जो है, मेली संग्या से question पूछेगे हैं, जैसे भाबाचक संग्या जैसे example दे रखे हैं, तो आपको बताना है, इनमें से भाबाचक संग्या कौन सी है, यह सर्व नाम दे रखे हैं, बिशेशन option दे रखे हैं, इसकी बिशेशता क्या है, बिशेशन कौन सा है, अभ्याय के उपसर्ग और प्रत्या हो गया समास प्रेंस इसके उपसर्ग और प्रत्या में से ही पूछे जाते हैं संदी होगे आपका मुहाबरे होगे प्राइवची ब्लोब शावद रूपक बाक्याश के लिए उच्छ शावद यह होगा कि जैसे आपको पूरा वर्स बाक्याश दे रखा होगा उसमें आपने बताना है कि इसको कौन सब बढ़ शुटेवल है इसके लिए तो यह है हमारे ह हिंदी का स्लेवर्स अब नेक्स्ट देखते हैं इंग्लिश नेक्स्ट है इंग्लिश तो इंग्लिश में मैंने आपको बता दिया वर्स दे रखे हैं और आपको जो है हिंदी में मीनिंग बताना है तो इसी त्याइप के कॉश्ण पूछेगे हैं और इंग्लिश में जो है अगर आप ज़्यादा ही करते हैं तो अंडर नेम और से अंडर नेम कर लें और कुछ नहीं पूछा जाता है next है HPGK, HPGK क्योंकि HPGK के बहुत सारे topics हैं जो आपको करने पड़ेंगे क्योंकि किसी भी topics से question पूछा जा सकते हैं तो आपको मेरी previous videos भी देख सकते हैं HPGK के लिए मैंने अलगी folder बना रखा है सारे के सारे जो है करवार रखे हैं मैंने mountain range हो गया lakes, rivers, temples, HP history, famous rounds and their old names hydrolective project हो गया हिमाचल की रियासते होगी उनके सिंसापक होगी वो सारे के सारी videos डार रखी हैं तो बहां से आप देख सकते हैं next है आपके current affairs current affairs में जो है मेली एक तो HP के current affairs पूछे जाते हैं और इंडिया के तो वो भी videos अपिलेबल हैं वहां पे देख सकते हैं तो ये current affairs जो हैं आपने जुरूर करके जाने हैं क्योंकि current affairs के भी काफी कोशन पूछेगे हैं next listening अब reasoning में जो है मेली जो कोशन पूछे जाते हैं वो है coding और decoding में पूछे जाते हैं कि इसकी coding या decoding क्या होगी blood relations पे कोशन पूछे जाते हैं और last distance या directions पे कोशन जो हैं हमेशा पूछे जाते हैं तो ये 3 topics जो हैं ये आप जुरूर करके जाएं तो friends ये था HP language teacher जो LT का जो paper है उसका slavers जो है वो मैंने बता दिया तो ये ही जो main जो मैंने बता दिया reasoning आती है current affair आते हैं HPG के आते हैं तो ये ऐसे topics हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने और जो literature है HP का उसमें जो है approximately आपको 55 questions पूछे जाते हैं और उसी तरह जो है जो आपकी हिंदी section है उसमें भी approximately कोई 35 तक question पूछे जाते हैं तो मतलब जो basic journal हिंदी है और हिंदी literature है इस पे आप जो है main focus कीजिए क्योंकि ये आपका खुद का subject है और आपको easily जो है number आएंगे और education policies और चाहिए pedagogy है चाहिए everyday science है इनको भी एक एग घंटा जो आप जुरूर देजिए दिन का क्योंकि इन में से भी question पूछे जाते हैं तो आई हो friends आपको वीडियो पसंत आई होगी तो इसके बाद जो है मैं LTE का commission का paper भी डालूँगी तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं कि तर टाइप के जो है question पूछे जाते हैं So thank you so much friends and good night